नमस्कार दोस्तों आज हम राजस्तान का परिवहन से सम्मदित महतोपूर्ण 50 परसनों पर चर्चा करेंगे सभी के सभी के उसन नए आंकड़ों पर आधारित हैं सबसे पहले हम सुरुआत करते हैं सड़क परिवहन से सम्मदित Q1 है राजस्तान राज्य पत्थ परिवहन निगम RSRTC की स्थापना कब की गई राजस्तान राज्य पत्थ परिवहन निगम की स्थापना बतानी है Option है 1 अप्रेल 1989, 1 अक्टूंबर 1864, 1 अक्टूंबर 1954, 1 अक्टूंबर 1964 तो इसका राइट आंसर है Option 4 एक अक्टॉंबर 1964 Q2 है राजस्थान से गुजरने वाला एक मातर एक्सप्रेश वे कौन सा है राजस्थान से गुजरने वाला एक मातर एक्सप्रेश वे बताना है ओप्शन है NH62, NH48, NH52, NH27 तो इसका राइट आनसर ओप्शन दो होगा NH48 Q3 निमन में से NH62 नहीं गुजरता है नेशनल हाईवे राश्थी राजमारक 62 नहीं गुजरता है श्री गंगानगर हनुमानगड बिकानेर नागोर तो इसका राइट आनसर ओप्शन दो होगा हनुमानगड NH62 है ये श्री गंगानगर बिकानेर और नागोर जिले से गुजरता है हनुमानगड के रंग महल से गुजरता है प्रोपर हनुमानगड से नहीं गुजरता है रंग महल रंग महल हनुमानगड से गुजरता है जिला मुखेले के अधार पर ये कुशन होगा सिरगंगानगर से गुजरता है, बिकानेर से गुजरता है, नागोर से गुजरता है और हनुमानगर के कहा से गुजरता है, ये रंगमहल से गुजरता है, हनुमानगर से नहीं गुजरता है जिला मुखैली के आदार पर इसका ओप्सन दो होगा Q4 है बुंदी सड़क सुरंग जो की राजस्तान की सबसे लंबी सड़क सुरंग है से कौन सा राष्ट्री राजमार्ग गुजरता है बुंदी सड़क सुरंग है यह है राजस्तान की सबसे लंबी सुरंग है और इससे बताना है कि कौन सा राश्टी राजमार्ग नहीं गुजरता है उप्सन है नहीं 27, नहीं 48, नहीं 21, नहीं 52 बुंदी सड़क सुरंग से राजस्तान का नेशनल हाईवे नेश बावन गुजरता है ओप्सन चैरीज का राइट अनसर होगा क्युस्टन पांच है कौन सा राष्ट्रिय राजमार्ग राष्ट्रिय मरू उद्यान से गुजरता है ओप्सन है इसके NH 68, NH 44, NH 88, NH 25 राष्ट्रिय मरू उद्यान से NH 68 गुजरता है ओप्सन एक इसका राइट अनसर होगा क्युस्टन चैरीज है निमन में से कौन सा राष्ट्रिय राजमार्ग गोल्डन ट्राइंगल सवर्णिम तिर्बूज का भाग नहीं है ऐसा राष्ट्रिय राजमार्ग बताना है जो कि गोल्डन ट्राइंगल एनि सवर्णिम तिर्बूज का भाग नहीं है NH 21, NH 44, NH 48, NH 27 तो इसका राइट अनसर ओप्सन चार होगा NH 27 NH 27 है यह सवर्णिम तिर्बूज का भाग नहीं है क्युस्टन साथ है राजस्थान से गुजरने वाला सबसे छोटा राष्ट्रिय राजमार्ग कौन सा है उप्सन है इसके NH 62, NH 44, NH 919, NH 448 राजस्थान से गुजरने वाला सबसे छोटा राष्ट्रिय राजमार्ग है NH 919 उप्सन तीन इसका राइट अनसर होगा किस्षन आठ है सिता माता अव्यारने से कौन सा राष्टी राजमार गुजरता है सिता माता अव्यारने परताबगड से कौन सा राष्टी राजमार गुजरता है NH 162, NH 56, NH 125, NH 752 तो इसका राइ टांसर उप्षन दो होगा NH 56 सिता माता ब्यानने से NH 57 राष्टी राजमार्ग गुजरता है Q9 है पुरुनते है राजस्थान में सबसे लंबा राष्टी राजमार्ग कौन सा है पुरुनते है राजस्थान में बताना है NH 448, NH 62, NH 25, NH 162 तो पुनते राजस्तान में सबसे लंबा राष्टी राजमार्ग है एनेसे 25 जिसके लंबाई 318.81 किलोमेटर है क्यूसन 10 है एक ही जिले में प्रारंब होकर एक ही जिले में समाप्त होने वाला राष्टी राजमार्ग कौन सा है ऐसा राष्टी राजमार्ग बताना है जो एक जिले में प्रारंब होकता है और उसी जिले में वो समाप्त होता है तो इसका राइट आनसर ओप्शन एक होगा ऐनेसे 448 जो कि पुर्णते राजस्तान में सबसे चोटा राष्टी राजमार्ग है Q21. क्यवला देव राष्ट्री उद्यान से कोन सा राष्ट्री राजमारग गुजरता है ? क्यवला देव राष्ट्री उद्यान भरतपूर जिले में है और इस necklace कोन सा national highway गुजरता है ? option है NH 58, NH 27, NH 68, NH 21 तो इसका right answer option 4 होगा, NH 21 Q12 है निम्न में से कौन से राष्टी राजमारग देबारी दर्रे से होकर गुजरते हैं ऐसे कौन से राष्टी राजमारग है जो देबारी दर्रे से होकर गुजरते हैं देबारी दर्रा है यह है उदेवपूर जिले में है और इस देबारी दर्रे से कौन से राष्टी राजमार गुजरते हैं ओप्शन है नह 48 नह 27 नह 27 नह 58 नह 48 नह 44 नह 58 तो इसका राइट अनसर ओप्शन एक होगा नह 48 वए नह 27 देबारी दर्रे से दो राष्टी राजमार गुजरते हैं एनेज 28, 48 और एक एनेज 27 क्युस्टन 13 है निमन में से कौन सा सवनिम तर्भूज का हिसा नहीं है ऐसा स्थान बताना है जो कि सवनिम तर्भूज का हिसा नहीं है ओप्सन है दिल्ली, जैपूर, आगरा, मुंबई तो इसका राइट आनसर उप्सन 4 होगा मुंबई मुंबई सहर है यह सवनिम तर्भूज का हिसा नहीं है सवनिम तर्भूज में दिल्ली, जैपूर, और आगरा आते हैं क्युस्टन 14 है निमन में से कौन सा राष्ट्री राजमार्ग सवनिम तर्भूज तथा सवनिम चतुर्भूज योजना के अंतरगते आता है ऐसा राष्टी राजमार्ग जो सवनिम तर्भूज और सवनिम चतुर्भूज योजना के अंतरगत आता है ओप्सन है नह 21, नह 44, नह 48, नह 16 तो इसका right answer option 3 होगा N.S. 48 N.S. 48 है यह साउनिम तिर्बुज और साउनिम चतुर्बुज योजना के अंतरगतें आता है Q. 15 है राजस्थान में राश्ट्रिय राजमार्गों की सरवादिक लंबाई कौन शेज जिले में है Option है पाली, अजमेर, उदेवपुर, राजस्थान तो इसका right answer option 3 होगा उदेवपुर राश्ट्रिय राजमार्गों की सरवादिक लंबाई उदेवपुर जिले में है Q. 15 है राश्ट्रिय राजमार्ग का संचालन कौन करता है राश्ट्रिय राजमार्ग का संचालन कौन करता है Option है केंदर सरकार बारतिय राश्ट्रिय राजमार्ग प्राधिकर्ण दोनों कोई नहीं राश्ट्रिय राजमार्ग का संचालन है वो केंदर सरकार करती है Option 1 इसका right answer होगा Q. 17 राजस्तान में सरवादिक सड़क गनतवे कौन शेज जिले का है? उप्शन है बाडमेर, जेसलमेर, राजसमंद, अजमेर सरवादिक सड़क गनतवे उप्शन तीन, राजसमंद जिले में है क्यूसन अठारा है राजस्तान में सरवादिक सड़कों की लंबाई कौन से जिले में है उप्सन है बाडमेर, अजमेर, करोली, जैसलमेर सरवादिक सड़कों की लंबाई है बाडमेर जिले में उप्सन एक इसका राइट अंसर होगा क्यूसन उनिस राजस्तान का सबसे छोटा रज्य राजमारग कौन सा है राज्य राजमारग बताना है सबसे छोटा option है SS1, SS9B, SS111A कोई नहीं तो राजस्तान का सबसे छोटा राज्य राजमारग है SS111A option 3 इसका right answer होगा question 20 है राज्य राजमारग के मील के पत्थर का रंग कैसा होता है निला, हैरा, लाल, काला उप्सन दो इसका राइट अंसर होगा हैरा क्यूस्टन 21 है राजस्थान में लोग परिवहन सेवा कब सुरू की गई उप्सन है तेरा नुवंबर 2015 पच्चिस मई दो जार सोड़ा एक मई दो जार पंदरा एक अक्टूमबर 1964 राजस्थान में लोग परिवहन सेवा है यह तेरा नुवंबर 2015 को सुरू की गई थी उप्सन एक इसका राइट अंसर होगा क्यूस्टन 22 है राजस्थान में सडकों का नूनतम गनतवय कौन शे जिले में है उप्सन है दोलफूर, जोदपूर, बिकानेर, जैसलमेर सडकों का नूनतम गनतवय जैसलमेर जिले में है उप्सन 4 इसका राइट अंसर होगा क्यूस्टन 23 ग्रामिन सड़कों का संचालन कौन करता है option है राजे सरकार PWD के अंदर सरकार सभी ग्रामिन सड़कों का संचालन है वो राजे सरकार करती है ग्रामिन सड़कों जिला सड़क और राजे सड़क इन तेनों का संचालन है वो कौन करता है राज्य सरकार PWD यहें इनका क्या करता है रख रखाओ निर्मान एम रख रखाओ का कारी है वो PWD का है और के अंदर सरकार है यहें राश्ट्रिये राजमार्गों का संचालन करता है किस्टन 24 है NH 44 राजस्तान के कौन से जिले से होकर गुजरता है NH 44 है यहें राजस्तान के कौन से जिले से होकर गुजरता है उप्सन है अलवर, दोलपूर, जेसलमेर, भर्थपूर NH 44 राजस्तान के एक जिले से होकर गुजरता है वो जिला है दोलपूर Option 2 इसका right answer होगा Q 25 है Mukundra Hills राष्ट्री उध्यान Mukundra Hills राष्ट्री उध्यान से कौन सा राष्ट्री राजमार्ग गुजरता है NH 52 NH 11 NH 62 NH 27 Mukundra Hills राष्ट्री उध्यान से NH 52 Q 26 है Rajasthan का सबसे व्यस्तन राष्ट्री राजमार्ग है राजसान का सबसे व्यस्तव राष्टे राजमार्ग बताना है ओप्षन है नेच 48, नेच 52, नेच 62, नेच 44 तो इसका राइट अंसर ओप्षन एक होगा नेच 48 किसन 27 है राज्जे में महिलाओं को सुरुक्षित परिवहन सुविदा उपलब्द कराने है तू निर्भ्या बस योजना कब प्रारंब की गई ओप्षन है एक जून 2016, 25 मई 2016, 1 अप्रेल 2016, 1 मई 2016 निर्भ्या बस योजना है यह 25 मई 2016 को सुरू की गई थी ओप्षन दो इसका राइट अंसर होगा